जब भी कोई body free fall में होती है किसी भी fluid के अंदर उसकी velocity नीचे जाते जाते बढ़ती जाती है बढ़ती जाती है फिर एक maximum velocity body achieve कर लेती है चाहे वो 100 meter per second हो 50 meter per second हो जो भी होगी उससे ज़्यादा body की velocity बढ़ नहीं पाती और उसी velocity को कहते है terminal velocity ज्यादा जानकारी के लिए description वाल के help हो जाएगी